नमस्कार मित्रों, मैं Lalit Dhanawat स्वागत करता हूं आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर। आज मैं फिर प्रस्तुत हूं आपके सामने हमारे दूसरे और नए चैप्टर के साथ, Sindu Ghati Sabayata के भाग एक से। Sindu Ghati Sabayata के चैप्टर के बारे में हम लोग हमारी चर्चा स्टार्ट करें, इससे पहले मैंने आपको पिछले वीडियो में कुछ क्वेश्चंस दिए थे और आशा है आप लोगों ने उसके आंसर खोजे होंगे, क्योंकि उसके आंसर उसी वीडियो में थे। फिर भी पहले हम लोग उन क्वेश्चंस पर चर्चा करते हैं, उन क्वेश्चंस के मैं आपको आंसर बताता हूं और फिर उसके बाद हम लोग Sindu Ghati Sabayata आज के टॉपिक पर हम चर्चा करेंगे। पहला प्रश्न, जैसा आप इसमें देख रहे हैं, सैंधव काल में कसेरो था। तो मित्रों, सैंधव काल में जो कसेरो था वो शिल्पी था, क्योंकि कसेरो जो कहा जाता था वो उसे कहा जाता था जो तांबा और टिन मिला करके जिस कांसे का जो निर्माण करता था वो शिल्पकार था, इसलिए इसका आंसर होगा शिल्पी। दूसरा प्रश्न है आपका, मानव संस्कृति युगों का सही क्रम चुनें। इसमें सबसे पहले हमने आपको बताया था कि पहले जो संस्कृति विकसित हुई थी वो पाषाण युग की थी। पाषाण युग के बाद ताम्रयुगीन संस्कृति आई, ताम्रयुगीन संस्कृति के बाद कांस्य युग हुआ, कांस्य युगीन के बाद हुई लोह युगीन, क्योंकि लोहे की खोज हुई थी उसके बाद, तो इसलिए इसका आंसर होगा बी। भीमबेटका गुफा स्थित है, भीमबेटका गुफा जो भोपाल में है और भोपाल मध्य प्रदेश में, इसका आंसर होगा डी, मध्य प्रदेश। राजस्थान में चौथा प्रश्न है, राजस्थान में पशुपालन का प्राचीनतम प्रमाण मिला है। तो राजस्थान में पशुपालन का प्राचीनतम जो प्रमाण है वो बागोर सभ्यता से मिला है, बागोर से मिला हुआ है। मित्रों, ये प्रश्न मैंने कहा था आपसे कि ये इस प्रकार के प्रश्नों में स्टूडेंट्स को देख, हमें देखने में आता है, स्टूडेंट्स को थोड़ा कन्फ्यूजन हो जाता है। तो ये प्रश्न हम लोग देखें, इस पर हम डिस्कस करते हैं कि गलत विकल्प कौन सा है। पहला है, पहला ऑप्शन है जेम्स प्रिंसेप ने मौर्य काल में अशोक का शिलालेख पढ़ा था। दूसरा है पुरातत्व विभाग के संस्थापक लॉर्ड कर्जन थे। पुरातात्विक खोज का श्रेय यूरोपियन को जाता है। और चौथा है एशियाटिक सोसाइटी की स्थापना सर विलियम जोन्स ने की। इसके अंदर जो पहला पहला जो ऑप्शन है, ए ऑप्शन है, वो इसका ये गलत है और ये गलत ऑप्शन ही इसका सही उत्तर है, क्योंकि जेम्स प्रिंसेप ने मौर्यकालीन शिलालेख को पढ़ा था, न कि उस शिलालेख को मौर्य काल में पढ़ा था। छठा क्वेश्चन है, कुंभकारी किस काल की घटना है? मित्रों, इसका आंसर होगा सी, कुंभकारी जो है वो नवपाषाण काल की घटना है। सातवां है, राजस्थान शब्द किसकी देन है? तो राजस्थान शब्द जो है वो कर्नल जेम्स टोड की देन है, जिसमें आंसर है सी, इसमें शॉर्ट में दिया हुआ है कर्नल टोड।
आठवां प्रश्न है हमारा, भारतीय इतिहास रचयिता प्रथम विदेशी यात्री कौन था? इसका आंसर होगा मेगस्थनीज। नवा है, इतिहास संबंधी महत्वपूर्ण सामग्री कौन सी है? तो इतिहास संबंधी जो महत्वपूर्ण सामग्री है वो है शिलालेख। <clears throat> अंतिम और दसवां प्रश्न है, अवतारवाद का प्रथम उल्लेख। तो अवतारवाद का प्रथम उल्लेख है गीता में। इस प्रकार ये दस प्रश्नों के उत्तर जो हैं, जिन विद्यार्थियों को नहीं मिले हों तो हम लोग बता चुके हैं, आप इन्हें नोट कर लें और पूरा का पूरा वीडियो एक बार आप दोबारा देख करके भी इन प्रश्नों का उत्तर आप उस वहाँ से ले सकते हैं। आज के सिंधु घाटी सभ्यता टॉपिक की हम लोग चर्चा करते हैं। इस सभ्यता पर हम लोग बात करते हैं कि सिंधु घाटी सभ्यता की स्थिति क्या है, कैसी स्थिति है। मित्रों, सभ्यताओं में सिंधु घाटी सभ्यता में जिस एक स्थल जिसे हम हड़प्पा के नाम से जानते हैं, इस हड़प्पा स्थल पर सबसे पहली जो नज़र पड़ी थी वो 1826 में चार्ल्स मर्सन चार्ल्स मर्सन ने 1826 के अंदर सबसे पहले इसकी जानकारी हमें दी थी, इसकी सिंधु घाटी सभ्यता की लेके। इसके बाद हमारे भारत में अठारह सौ तिरपन में 16 अप्रैल अठारह सौ तिरपन को भारत में रेल मार्ग यानी रेल लाइन जो थी उस पर रेल चलने का प्रारंभ हो चुका था। तो यहाँ अठारह जब रेल मार्ग रेल मार्ग जो बन चुका था, रेलवे का विकास हो चुका था लेके, तो उस समय अठारह सौ छप्पन में कराची से लाहौर तक एक रेल मार्ग का निर्माण किया जा रहा था। तो उस रेल मार्ग के निर्माण के दौरान बर्टन बंधुओं को वहाँ से कुछ विशेष प्रकार की ईंटें, कोई रेल मार्ग जब बनता है तो हम जानते हैं कि उसके लिए कुछ ईंटों की आवश्यकता होती है, पत्थरों की आवश्यकता होती है, गिट्टियाँ होती है जो रेल मार्ग के नीचे पटरियों के नीचे बिछाई जाती हैं। तो उस समय ईंटें काफ़ी मजबूत थी, तो जब वहाँ उनकी खुदाई जब की जा रही तो विशेष प्रकार की ईंटें वहाँ से मिली थी। तो उसमें बर्टन बंधु जो उसमें रेल मार्ग का निर्माण कर रहे थे उसके दौरान, तो उन्होंने जानकारी इस बात की सरकार को दी और सरकार की जो नज़र है उस रेल मार्ग को, उस रेल मार्ग के बनाने के दौरान पड़ी थी। इस प्रकार जो सिंधु घाटी सभ्यता है वो हमारे आंखों, हमारे सामने एक उसका रूप एक प्रकट हुआ था और हमें उसकी जानकारी उसके मिली थी। सिंधु घाटी सभ्यता में 1921 और 1922 के दौरान दो महत्वपूर्ण स्थल जो आगे हम लोग पढ़ेंगे, हड़प्पा और मोहनजोदड़ो, उनकी खुदाई वहाँ से स्टार्ट होना स्टार्ट हुआ था।
हमारे भारत में पुरातात्विक जो स्थल हैं उन स्थलों का उन स्थलों पर जो कार्य करता है वो भारत का पुरातात्विक विभाग करता है। भारत में पुरातात्विक स्थलों के बारे में जानकारी के लिए एक संस्था 15 जनवरी सत्रह सौ चौरासी, पंद्रह जनवरी सत्रह सौ चौरासी को सर विलियम जॉन्स के द्वारा स्थापित की गई, जिसे जाना जाता है एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल के नाम से जानते हैं। 1788, 1788 से इन्होंने द एशियाटिक रिसर्चेज नाम से अपना एक पत्र निकालना स्टार्ट किया था। हमारे भारत में जो पुरातत्व से संबंधित जो जानकारी है या पुरातत्व के बारे में जो काम करने वाले रहे थे, वो उनका जो श्रेय जाता है वो जाता है सर अलेक्जेंडर कनिंघम को, इसलिए इन्हें भारतीय पुरातत्व के जन्मदाता के नाम से इन्हें जाना जाता है। 1871 से पिचासी के दौरान भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण के महानिदेशक बने थे और 1931 से 35 में राय बहादुर दयाराम साहनी जो थे वो हम वो भारतीय जो पुरातत्व है उसके महान भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण जो है उसके महानिदेशक के पद पर रहे थे। तो जितने भी स्थल हमारे यहाँ पर हुए हैं वो सिंधु घाटी सभ्यता के स्थलों की जो पुरातात्विक स्थलों की जो खोज हो रही है या खोज चूँकि आज तक भी चल रही है और यह जो जानकारी में दी जा रही है वो भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण के द्वारा दी जा रही है। आज के टॉपिक हमारा सिंधु घाटी सभ्यता के ऊपर हम लोग चर्चा करें कि उस, उस पर हम चर्चा करें, इससे पहले जनरल जानकारी मैं आपको देना चाहूँगा कि सिंधु घाटी सभ्यता की अब तक के बारे में जो हमें जानकारी जो मिली है वो अंग्रेजों के द्वारा दी गई थी। जिस प्रकार की खोज सिंधु घाटी सभ्यता के स्थलों के लिए होनी चाहिए वो हो नहीं पाई थी। और जब भारत का जब विभाजन हुआ तो भारत के विभाजन के बाद दो बड़े महत्वपूर्ण स्थल हड़प्पा और मोहनजोदड़ो, और भी स्थल है लेकिन मुख्य स्थल ये स्थल हमारे बंटवारे के दौरान पाकिस्तान में चले गए थे। और आज़ादी के बाद जो पहला पहला स्थल भारत के अंदर खोजा गया था वो हमारे राजस्थान से रहा था, कालीबंगा के नाम से जिसे हम जानते हैं। इनके प्रमुख स्थलों की खोज के बारे में चर्चा हम लोग बाद में करेंगे। ये सैंधव सभ्यता स्थलों के बारे में लगातार जो खोज है, अब इस समय लगातार खोज चल रही है, जिसमें वर्ष 2014 के दौरान हरियाणा सरकार ने अभी राखीगढ़ी जो है, जो स्थल रहा है, उसको विश्व का प्राचीनतम और ये मानिए सबसे बड़ा स्थल उसको घोषित किया। इस प्रकार लगातार भर्राना जो हरियाणा क्षेत्र के अंदर ही पड़ता है उसमें भी खोज लगातार हो, और भी नए स्थल दो दो हज़ार सत्रह अठारह के दौरान मिले, उनकी चर्चा मैं आगे आपसे टॉपिक के दौरान करूंगा। दरअसल अब लगातार जो खोज हो रही है सिंधु घाटी सभ्यता पे, उससे हमें नई नई जानकारी और भी मिल रही है। क्योंकि मैंने अभी आपसे कहा कि हमें जो पहले जानकारी थी, एक लिमिटेड जानकारी हमारे पास थी, और वो जानकारी इसलिए थी क्योंकि अभी तक वो हमारी जानकारी सिर्फ अंग्रेज़ों के जो आ, हमारी अंग्रेज़ों के द्वारा जो प्रमाण हमें दिए गए थे उन्हीं प्रमाणों तक ही हमारी जानकारी सीमित थी। ये टॉपिक सिंधु घाटी सभ्यता का जो टॉपिक है ये हर एग्जाम में लगभग आता है। जैसे आपका टीचर्स ग्रेड का हो गया, अभी रीट का एग्जाम होने वाला है, उसमें यह टॉपिक वहाँ मौजूद है। सेकंड ग्रेड एसएस के अंदर यह टॉपिक होता है, फर्स्ट ग्रेड के अंदर होता है, नेट आगे आरएस, उसके अंदर इस प्रकार के टॉपिक और सिविल सर्विस तक के टॉपिक जाता है। उस पर हम विस्तार से चर्चा लेंगे और इस टॉपिक के लिए हमारे लगभग तीन चार वीडियोस के बनकर के आएंगे। ये पहला वीडियो मैं आपको आपके सामने दे रहा हूँ इसको। सिंधु घाटी सभ्यता पर जो हमें चर्चा करनी है, इस इसमें कौन कौन से बिंदु हमारे रहेंगे, पहले हम इस बात पर चर्चा करते हैं। सिंधु घाटी सभ्यता पर जो होगा, हमें पहले इसका नामकरण देखना होगा कि सिंधु घाटी सभ्यता का जो नामकरण हुआ था वो नामकरण किस पर, कितनी प्रकार से हुआ, कैसे कैसे उसके नाम, उसका जो नाम है बदलता रहा और उसे जो नाम दिया गया वो किन किन विद्वानों के द्वारा दिया गया था। सिंधु घाटी सभ्यता का जो विस्तार है वो विस्तार उसका कौन से कहाँ से कहाँ तक रहा है। सिंधु घाटी सभ्यता के काल निर्धारण में हम ये देखेंगे कि उसका सही काल क्या है, क्योंकि घाटी जो सब जो हमारी ये सभ्यता है, ये सभ्यता हमारी लगभग छियालीस सौ वर्ष पुरानी नहीं है। आईआईटी खड़गपुर और भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण की खोजों से सिद्ध हुआ है कि सिंधु घाटी सभ्यता जो है वो मिस्र और मेसोपोटामिया की सभ्यता से भी एक हज़ार वर्ष पूर्व की सभ्यता है। उन्हें यहाँ खोज के दौरान पॉटरी के कुछ ऐसे अवशेष मिले हैं, तो जो अवशेष ये सिद्ध करते हैं कि वो मेसोपोटामिया और मिस्र की सभ्यता से भी एक हज़ार वर्ष पूर्व विकसित अवस्था में सिंधु घाटी सभ्यता थी। इसलिए इन सभ्यताओं का काल जो निर्धारण है उसमें इतिहासकार अवशेषों के आधार पर अपने अपने मत प्रस्तुत करते हैं और उनका कालक्रम भी अलग अलग आता है। विद्यार्थियों की थोड़ी सी प्रॉब्लम यहाँ ये हो जाती है कि यदि ऐसा पूछ लिया जाता है कि फला इतिहासकार के अनुसार उसका कौन सा काल है, अर्नेस्ट मेके के अनुसार कौन सा काल है, या दयाराम साहनी के अनुसार कौन सा है, जॉन मार्शल के अनुसार कौन सा है, तो एक बड़ा थोड़ा दिक्कत आती है क्योंकि विद्यार्थियों को अलग अलग टाइम उसका याद करना पड़ता है, वो हमें ध्यान में रहना जरूरी है। एक सी फोर्टीन जिसको हम लोग कार्बन चौदह एक पद्धति कहते हैं, उसके बारे में डिस्कस हम लेंगे और हम बताएंगे कि काल निर्धारण को कितना उस किस प्रकार से रहा था।
सिंधु घाटी सभ्यता के लोग, नेक्स्ट टॉपिक हमारा रहेगा लिपि को लेकर के। क्या सिंधु घाटी सभ्यता के लोग पढ़े लिखे थे? क्या उन्हें अक्षरों का ज्ञान था? क्या उन्हें शिक्षा का ज्ञान था? ये हम आगे देखेंगे था या नहीं था। सिंधु घाटी सभ्यता जो जानी जाती है वो मित्रों विशेष तौर पर नगर विन्यास के लिए जानी जाती है। उसका नगर विन्यास वास्तुकला पर आधारित था, वास्तुकला का बाकायदा उनको ज्ञान था और वो कैसा था वो हमारे अगले टॉपिक में आएगा। विन्यास के बाद हम लोग लेंगे सिंधु घाटी सभ्यता के मुख्य स्थल, क्योंकि तमाम लगभग लगभग 1100 से ज़्यादा स्थल सिंधु घाटी सभ्यता के खोजे जा चुके हैं, तो सबकी चर्चा यहाँ करना एक नामुमकिन स्थिति है, एक इम्पॉसिबल है। लेकिन एग्जाम से संबंधित जो स्थल हैं उन स्थलों पर हम बिल्कुल विस्तार से चर्चा करेंगे ताकि कोई भी प्रश्न हमारा लगभग यहाँ से बाहर नहीं जाए। इसके बाद हमारा टॉपिक आएगा सैंधव समाज, कि सिंधु घाटी सभ्यता का समाज कैसा था। ये हम लोग जनरल जानते हैं कि सिंधु घाटी सभ्यता का जो समाज था वो मातृ सत्तात्मक समाज था, मातृ प्रधान समाज था। उसके बाद वैदिक सभ्यता में जो सामाजिक परिवर्तन हुआ था वो पितृसत्तात्मक समाज के अंदर हुआ था, यानी कि मातृ मातृसत्तात्मक समाज से वो समाज पितृसत्तात्मक की स्थिति में हो गया था। डिटेल होगी वो हम लोग आगे बात करेंगे। धर्म और दर्शन, इनके बारे में सैंधव निवासियों का ज्ञान कैसा था वो होगा। अर्थव्यवस्था, सैंधव काल की जो अर्थव्यवस्था है उस अर्थव्यवस्था का मुख्य आधार क्या था और अर्थव्यवस्था के बेस क्या थे, तो उसमें देखेंगे हम कि कृषि भी उसमें काल में हमें प्रमाण मिलते हैं, पशुपालन के प्रमाण हमें मिलते हैं और व्यापार और वाणिज्य के प्रमाण भी हमको मिले हैं और उन पर हम लोग चर्चा करेंगे। एक विस्तार से चर्चा हमारी वहाँ पर होगी। समाधान जो यहाँ बिंदु हम रख रहे हैं, समाधान से बात हमारी यहाँ पर यह है कि अंतिम संस्कार का जो विधान था, शवों को उनको जलाया जाता था या दफनाया जाता था, दफनाते तो कैसे दफनाते थे, कितने प्रकार के शवादान हुआ करते थे, इसके बारे में चर्चा यहाँ होगी। और एक अंत जो स्थिति है, जो प्रकृति का सत्य है, विनाश, क्योंकि जिसका विकास है उसका विनाश भी निश्चित रूप से है। तो सिंधु घाटी सभ्यता का विनाश कैसे हुआ था उसकी चर्चा हम लोग जो करेंगे वो यहाँ विनाश इन टॉपिक्स में यहाँ करेंगे। एक बिंदु जो हमारा आएगा, राजनीतिक व्यवस्था, वहाँ का प्रशासन कैसा था, क्योंकि प्रशासन की आवश्यकता हर काल में है, रही है। तो सैंधव समाज का जो प्रशासन है, वहाँ की राजनीतिक व्यवस्था कैसी थी, राजा का रोल था या नहीं था, समाज पर वर्चस्व किसका था, क्या किसी पुरोहित वर्ग का था, पुरोहित वर्ग का था तो क्यों था, कैसे था, ये सारी चर्चा जो हमारी रहेगी वो सिंधु घाटी सभ्यता के दौरान रहेगी। ये मुख्य रूप से इस टॉपिक में हमारी चर्चा के बिंदु रहेंगे और इन तमाम बिंदुओं में ये पूरे तीन से चार वीडियो के अंदर ये हमारा टॉपिक पूरा कंप्लीट हो जाएगा। और कोई भी ऐसा एग्ज़ाम है जो आप दे रहे हैं, चाहे एसएससी, चाहे एनडीए, सीडीएस, या आप लोग टीचर्स ग्रेड, नेट, या आप सिविल सर्विस के किसी एग्ज़ाम तैयारी कर रहे हैं, तो उसके लिए आ, मैं ये समझता हूँ कि ज़्यादा से ज़्यादा मैटर मैं आपको दे पाऊँगा और आपका सहयोग लगातार निरंतर मेरे साथ बना रहेगा।
मित्रों नेक्स्ट हम लोग देखते हैं, जैसे हमने कहा कि सिंधु घाटी सभ्यता के नामकरण पर हम लोग चर्चा करते हैं कि सिंधु घाटी सभ्यता का नामकरण आया कैसे। सभ्यता का स्थल जैसे मैंने आपसे अभी कहा था लेकिन कि बर्टन बंधुओं को जब जानकारी यहाँ से मिली थी तो उस समय निश्चित रूप से किसी प्रकार के किसी नामकरण की वहाँ बात नहीं थी, लेकिन जो ये अवशेष जो खोजे गए थे ये सारे के सारे सिंधु नदी के आसपास थे। सिंधु और सरस्वती जो नदी है वो सिंधु सरस्वती नदी के आसपास यहाँ मिल रहे थे लेकर के, तो जिससे क्या है कि इसका जो स्थल खोजे गए तो वहाँ से उसका जो नाम दिया गया वो सिंधु घाटी सभ्यता इसका नाम दिया गया था। सिंधु घाटी सभ्यता जो इस सभ्यता को नाम दिया गया था वो मैं आपको यहाँ दिखा रहा हूँ, ये नाम दिया था सर जॉन मार्शल के द्वारा दिया गया। सिंधु घाटी सभ्यता का आगे जो नाम आया, चूंकि एक स्थल पहले स्टार्टिंग में थे, लेकिन हुआ ये कि जो सभ्यता के स्थल थे वो सिंधु नदी के अलावा अन्य क्षेत्रों तक भी आने लग गए थे। विस्तार अभी हम देखेंगे कि कश्मीर में इसका विस्तार जा रहा है, इधर बलूचिस्तान में कहाँ जा, विस्तार जा रहा है, यूपी तक पहुंच रहा है, नीचे महाराष्ट्र तक पहुंच रहा है, तो एक अलग विस्तार रहा है इसका। तो उसमें अलग अलग क्षेत्रों में आया तो सिंधु नदी का एक क्षेत्र वहाँ फिनिश खत्म हो जाता है, तो फिर उस सभ्यता को नाम क्या दिया जाए, तो यहाँ जो सबसे पहला पहला जो स्थल खोजा गया वो स्थल हड़प्पा था। इस हड़प्पा जो स्थल है, इस हड़प्पा स्थल की खोज 1921 के अंदर हुई थी। तो जिससे क्या है कि इस पहला पहला ये स्थल रहा था, इसलिए इस सभ्यता को जो नाम दिया गया था वो हड़प्पा नाम दिया गया। आपको ये ध्यान रखना है यहाँ पर, कभी-कभी प्रश्न ये आ सकता है, आ, कभी इन फ्यूचर आता है कि सैंधव सभ्यता का एक प्रमाणिक नाम या सैंधव सभ्यता का सर्वाधिक उपयुक्त नाम क्या हो, क्या हो सकता है या क्या है, तो आपका उत्तर होगा हड़प्पा सभ्यता। मैंने आपसे कहा कि सिंधु जो पुरातात्विक जो अवशेष हमें मिले, जो स्थल हमें मिले, वो सिंधु और सरस्वती नदी के आसपास के क्षेत्रों में मिले, इसलिए इसलिए इसका नाम जो पड़ा वो क्या पड़ा, सिंधु सरस्वती नदी के नाम से इसको जाना गया। अगला नाम जो इसका एक हमें मिलता है वो है कांस्य युगीन सभ्यता। कांस्य युगीन सभ्यता इसको इसलिए कहा जाता है क्योंकि सैंधव काल के अंदर, अभी हमने थोड़ी देर पहले आपको बताया था लेकिन इसी वीडियो में कि पिछले वीडियो में एक शब्द आया था और वो शब्द था कसेरो। कसेरो जो कि शिल्पी होता है और इस काल में तांबा प्लस टिन को मिलाकर के कांसे का निर्माण हो चुका था, इसलिए कांसे का निर्माण इस काल में होने के कारण इस सभ्यता का जो एक नाम गया वो नाम था कांस्य युगीन सभ्यता नाम दिया गया।
सिंधु घाटी सभ्यता, सिंधु घाटी सभ्यता से हड़प्पा सभ्यता, हड़प्पा सभ्यता से आपका सिंधु सरस्वती सभ्यता और सिंधु सरस्वती सभ्यता से नाम आया कांस्य युगीन सभ्यता। इसे एक इतिहासकार जिनका नाम है गार्डन चाइल्ड, गार्डन चाइल्ड ने इस सभ्यता को यहाँ जो नाम दिया वो प्रथम नगरीय क्रांति नाम दिया। ये फैक्ट है क्योंकि भारत में जो पहली नगरीय क्रांति हुई थी, जो पहली नगरीय जो विकास हुआ था, वो विकास सिंधु घाटी सभ्यता में ही हुआ था। इसलिए इस सभ्यताओं को प्रथम नगरीय क्रांति गार्डन चाइल्ड के द्वारा कहा गया था, क्योंकि सैंधव सभ्यता एक शहरी सभ्यता थी, एक नगरीय सभ्यता थी। जिस प्रकार आज आगे मैं आपको बताऊंगा कि जिन संसाधनों का प्रयोग हम लोग कर रहे हैं आज, उन संसाधनों से हड़प्पा सभ्यता के लोग, सैंधव सभ्यता के लोग भली भांति जानते थे। आज हम देख रहे हैं प्रेजेंट में भी हाल ही में टिड्डियों के आक्रमण हमारे देश में हो रहे हैं। टिड्डियों के आक्रमण उस समय भी हुआ करते थे। या जिस प्रकार की त्रासदियाँ या बीमारियाँ इस समय हैं वो उस समय भी थी। अंतर एक सिर्फ इतना आता है कि जिस प्रकार आज हम देख रहे हैं कि वर्तमान में कोविड नाइन्टीन नाम की जो त्रासदी हमारे पूरे विश्व भर में जो छाई हुई है, जिससे अब मनुष्य अब लड़ रहा है, अपने आप को उसके अनुकूल बना रहा है, उसी प्रकार सिंधु घाटी सभ्यता के लोग जो थे वो अपनी हर प्रकार की त्रासदी से उसके अनुकूल अपने आप को ढाल लिया करते थे, वो इतने सक्षम थे। तो एक विकसित सभ्यता थी, इससे सिद्ध होता है कि एक विकसित सभ्यता है, एक नगरीय सभ्यता रही है। इसलिए नगरीय क्रांति जो प्रथम नगरीय क्रांति जो रही है वो गार्डन चाइल्ड के द्वारा इसका नाम दिया गया था। लेकिन हमें अब ये देखना है कि सिंधु घाटी सभ्यता के बारे में जो चर्चा हम लोग यहाँ कर रहे हैं, उस चर्चा में देखते हैं कि उत्खनन जो हुआ, उत्खनन किसका हुआ। तो सिंधु घाटी सभ्यता में यहाँ जो उत्खनन किया गया वो टीलों का उत्खनन किया गया था। टीला, टीले यहाँ दो दिशाओं की ओर रहे हैं। एक टीला जो पूर्व दिशा की ओर मिला उसको पूर्वी टीला कहा गया, एक टीला जो पश्चिम दिशा की ओर मिला उसको पश्चिमी टीला कहा गया, उसको उसका नाम दिया गया। पश्चिमी टीला जो है वो अधिक ऊंचाई पर है और ये जो है कम ऊंचाई पर है। यहाँ पश्चिमी टीले में दुर्ग के अवशेष मिले हैं और यहाँ जो दूसरा जो निचला जो टीला है उसे यहाँ शहर के अवशेष यहाँ पर मिलते हैं। दुर्गों में यहाँ कहते हैं कि यहाँ की जो निवास था वो पुरोहित वर्ग का निवास था और निचले शहर के अंदर जो निवास किया करते थे वो व्यापारी, नागरिक, सैनिक, शिल्पी वर्ग ये जो अन्य जो लोग थे वो वहाँ निवास किया करते थे। सैंधव सभ्यता में मकान छोटे भी मिले हैं, मकान बड़े भी मिले हैं। तो बड़े मकान मिलने से ये सिद्ध होता है कि वो एक निश्चित रूप से जो संपन्न परिवार रहे हैं या कोई मंत्री स्तर के कोई परिवार रहे हैं या पुरोहित जो वर्ग रहा होगा उनके वो मकान रहे होंगे। छोटे मकानों से सिद्ध होता है कि जो शिल्पकार वर्ग रहा है या श्रमिक जो वर्ग रहा है वो उनके छोटे मकान वहाँ पर रहे हैं। वो हम लोग आगे विस्तार से चर्चा उस बात पर यहाँ पर करेंगे इसको लेके।
तो दो टीलों की जानकारी, जिसे पूर्वी टीला इतिहासकार को तो पूर्वी टीला, टीला और पश्चिमी टीला कहा गया है। यहाँ यदि हम टीले की बात करें तो टीला दरअसल होता क्या है कि जब किसी भूमि पर या किसी भूखंड पर जब हमारा निरंतर आवास हमारे वहाँ होता है, निरंतर आवास हो या पुनः आवास हो, तो उसके बाद आवासीय जो मलबे होता है, आवासीय मलबा जम जाने से वहाँ पर टीलों का निर्माण हो जाता है। क्योंकि मनुष्य बुद्धिजीवी व्यक्ति है और लगातार जब आगामी जब समय में, आने वाले समय में, भविष्य में वो खोज करता है तो उन टीलों की बाकायदा खुदाई होती है, जैसे हमारे तमाम यहाँ टीले खोजे गए हैं। लेकिन नेक्स्ट टॉपिक में हमें जो चर्चा करनी है वो देखने हैं कि हमारी सिंधु घाटी सभ्यता जो है उस सिंधु घाटी सभ्यता का विस्तार कहाँ से कहाँ तक है। इस सिंधु घाटी सभ्यता के विस्तार पर हम देखते हैं तो देखते हैं कि ये सब उत्तर, दक्षिण, पूर्व और पश्चिम में इसका विस्तार कहाँ से कहाँ तक रहा है। अभी मैंने आपसे कहा था कि बाकायदा भारतीय पुरातत्व विभाग के द्वारा लगातार जो खोजें की जा रही हैं, नए नए स्थल हमें मिल रहे हैं, लेकिन लेकिन जो एक एक प्रमाणिक तौर पे एक विस्तार जो रहा वो कौन सा विस्तार कहाँ से कहाँ तक। अब देखिए सिंधु घाटी सभ्यता का जो उत्तर की ओर जो विस्तार है वो जम्मू कश्मीर में एक स्थान पड़ता है, एक सभ्यता जिसको तो मांडा सभ्यता या मांडा जो स्थान है जो अखनूर डिस्ट्रिक्ट के अंदर है, तो उस जम्मू कश्मीर वहाँ तक। दक्षिण के अंदर जो हम लोग आते हैं तो दक्षिण में ये, दक्षिण में जो है ये दैमाबाद जो महाराष्ट्र राज्य में पड़ता है, इसकी जो नदी है दैमाबाद जो है वो गोदावरी नदी के किनारे है। जो मांडा है वो चिनाब नदी के किनारे स्थित है। पश्चिम की ओर हम आते हैं तो सुतका गेंडोर नामक स्थान जो सभ्यता है वो यहाँ है और जो दास नदी के किनारे स्थित है। यहाँ हम पूर्व में हम देखेंगे कि जो हिडन नदी के किनारे है उसे हम बोलते हैं आलमगीर सभ्यता या आलमगीर नामक स्थान जो कि उत्तर प्रदेश के अंदर है। यहाँ देख रहे होंगे डियर स्टूडेंट्स कि चारों तरफ उत्तर, दक्षिण, पूर्व, पश्चिम के जो स्थल हैं उनमें कोई ना कोई नदी है। लगभग लगभग जितने भी स्थल रहे हैं वो किसी ना किसी नदी के किनारे स्थित रहे हैं, क्योंकि नदी में जल, और जल हम जानते हैं कि मनुष्य की एक बुनियादी आवश्यकता है। जल के बिना उसका जीवन एक कुछ भी नहीं है, वो जी ही नहीं सकता। लेकिन एक बात, दूसरी बात क्या है कि जो नदी के आसपास का जो क्षेत्र होता है वहाँ की जो भूमि होती है उस भूमि में नमी होती है, वो आसानी से खेती वहाँ कर सकता है। लेकिन इसलिए जितनी सभ्यताएं हैं वो सभ्यताएं ज़्यादातर हम देखते हैं कि नदियों के किनारे ही आ, बसी हैं, नदियों के किनारे ही उनका विकास हुआ है। अभी 2017 में जो खोज के दौरान नए स्थल हमें मिले हैं, जिसको हम समझाना और कुणाल के नाम से जानते हैं, ये दो जो स्थल हैं ये हरियाणा के अंदर हैं। ये इन्हीं की खोज 2017 में हुई है। अभी लगातार और भी खोज हैं, जो भी खोज हमारे पढ़ाने के दौरान उनको नई खोज आती है तो हम उससे अवगत आपको कराते रहेंगे। ये विस्तार था हमारा सिंधु घाटी सभ्यता का। एक बार पुनः आप देखें कि जिसका मांडा, मांडा से नीचे दैमाबाद, इधर पश्चिम सुतका गैंडोर, सुतका गैंडोर से आलमगीरपुर, इसकी स्थिति है। यहाँ हम लंबाई का अगर देखें तो उत्तर से दक्षिण की ओर लगभग 1400 किलोमीटर और पूर्व से पश्चिम की ओर 1600 किलोमीटर की इसकी लंबाई इसकी रही है। ये सभ्यता का विस्तार इसका रहा है। अब हम बात करते हैं सिंधु घाटी सभ्यता का जो काल है, वो टाइम है, वो क्या रहा, एक, एक विकसित स्थिति कैसी रही है, क्या स्थिति रही है। इनमें हम लोग जो सन की बात करेंगे, सन में हम देख रहे हैं कि पहला पहला हम देखें सन जॉन मार्शल की बात करें तो 3250 से 2750 ईसा पूर्व की हम बात करें, बिफोर क्राइस्ट के हम देख रहे हैं। इसके लिए हम पिछला वीडियो हम लोग देख चुके हैं, उसमें मैं चर्चा कर चुका हूँ बीसी और एडी की, इसके लिए दोबारा चर्चा हम लोग यहाँ नहीं करेंगे। तो इसका काल, इसका काल जो रहा है, अलग अलग इतिहासकारों ने अपनी खोज और उन अवशेषों के आधार पर अलग अलग काल इसका बताया है। यहाँ विशेष तौर पर आपको ये ध्यान रखना है, एग्जाम में यदि क्वेश्चन पूछा जाता है तो वो ध्यान रखिए बाकायदा टाइम की बात करेगा तो ये तय है कि पहले इतिहासकार का नाम देगा और उसके बाद आपसे पूछेगा लेकिन कि बताइए इसके अनुसार क्या काल रहा है। तो हम यहाँ देखते हैं कि सिंधु घाटी सभ्यता में सबसे पहले काल निर्धारण में जो भूमिका निभाने वाला जो विद्वान रहा है वो विद्वान है सर जॉन मार्शल। इन्होंने 1931 के अंदर सबसे पहले टाइम का निर्धारण किया और सैंधव सभ्यता का जो विकसित काल बताया वो 3250 ईसा पूर्व से 2750 ईसा पूर्व बताया। उन्होंने कहा कि ईसा के जन्म से 3250 साल पहले सिंधु घाटी सभ्यता विकसित अवस्था में थी और ईसा के जन्म से 2750 साल पहले सिंधु घाटी सभ्यता का विनाश हो गया, वो समाप्त हो गया। इसमें जो ज़्यादा समय रहेगा वो मित्रों वो रहेगा पहले का, यानी कि जब विकास की ओर अग्रसर हो रही है, और जो कम जो आ रहा है वो रहेगा इसके विनाश का, यानी कि जो समाप्त हो रही है। यहाँ हम देख रहे हैं कि फेयर सर्विस जो विद्वान हैं उनका मानना है कि 2000 ईसा पूर्व से 1500 ईसा पूर्व इसका समय रहा है। यहाँ देख रहे हैं कि डीपी अग्रवाल, डीपी अग्रवाल 2300 ईसा पूर्व से 1750 ईसा पूर्व बताते हैं। सीजे गेट जो हुए हैं वो 2300 से 1700 ईसा पूर्व बताते हैं। मार्टिमर हीलर उनका कहना है कि 2500 ईसा पूर्व से और 1500 ईसा पूर्व इनका समय रहा है। अर्नेस्ट मेके की जो बात करें तो वो बोलते हैं कि 2800 ईसा से, ईसा पूर्व से 2500 ईसा पूर्व इनका समय रहा है। इतिहास का डेल्स जो हुए हैं उन्होंने उनतीस सौ ईसा पूर्व से 1900 ईसा पूर्व इसका टाइम टाइम बताया है और माधव स्वरूप वत्स जो रहे हैं उन्होंने 3500 से 2700 ईसा पूर्व बताया है। ये कुछ ऐसे मुख्य विद्वान हैं जिनके बारे में एग्जामिनर घूम फिर के बार बार इनमें से क्वेश्चन पूछता रहता है। आपको विशेष तौर पर इन पर ध्यान रखना है। या मैं पुनः बता रहा हूँ, आपको ध्यान रखिए कि सर्वप्रथम सबसे पहले काल निर्धारण इनका करने वाला जो विद्वान रहे हैं वो रहे हैं सर जॉन मार्शल। इन विद्वानों की बुद्धिमत्ता से इन्होंने अवशेषों के आधार पर इन्होंने अलग अलग जो समय बताया, लेकिन एक समय एक ऐसी स्थिति, एक विधि है, उस विधि को हम कार्बन चौदह बोलते हैं। कार्बन चौदह जो विधि है, इस विधि को हम देखेंगे कि ये होती क्या है। दरअसल सजीव वस्तुओं में जो व्याप्त रेडियोधर्मी जो कार्बन होता है उसको हम कार्बन चौदह उसको बोलते हैं। लेकिन इस विधि के द्वारा ये जो विधि है दरअसल प्राचीन अवशेषों की आयु ज्ञात करने की एक विधि है। ये प्रश्न एक बार आ भी चुका है और लगभग दोबारा भी आता है, क्योंकि प्रश्न जो होते हैं वो उनकी भाषा बदल करके रिपीट हो जाते हैं, इसलिए आपको खास तौर पे ध्यान रखना है कि कार्बन चौदह जो है वो जितने प्राचीन जो अवशेष होते हैं, जैसे हमें किसी आ, कोई भी इमारत है या कोई स्मारक है उसकी आयु यदि ज्ञात करनी है तो हमें इस विधि के द्वारा ऐसा माना जाता है कि जो विधि है ये इसकी जो आयु बताई जाएगी उसको प्रमाणिक तौर पर माना जाता है। लगभग लगभग वो एक शुद्ध स्थिति में होती है, इसलिए इसको कार्बन चौदह जो है ये ध्यान रखिए आप, ये एक इंपॉर्टेंट फैक्ट है यहाँ पर कि क्या कि जो प्राचीन अवशेषों की आयु ज्ञात करने की जो विधि है वो विधि है कौन सी, कार्बन चौदह। इस विधि का जो विकास हुआ था वो 1940, 1940 के अंदर बिलाई फ्रैंक लिब्बी नामक वैज्ञानिक ने किया था। इनका नाम फिर रिपीट कर रहा हूँ, बिलाई फ्रैंक लिब्बी ने इनका इसका विकास किया था। बिलाई फ्रैंक लिब्बी को 1960 के अंदर नोबेल पुरस्कार से भी सम्मानित किया गया था। कार्बन चौदह जो पद्धति है, इस पद्धति से सिंधु घाटी सभ्यता का विकसित जो काल माना जाता है वो 2500 ईसा पूर्व से 1750 ईसा पूर्व माना जाता है, जो कि एक प्रमाणिक काल के अंदर आता है। अब एग्जाम में एग्जाम में ये पूछ सकता है कि प्रमाणिक काल कौन सा माना गया है, तो 2500 से 1750 ईसा पूर्व या कार्बन 14 के अनुसार कौन सा माना गया है, तो वो है 2500 से 1750 ईसा पूर्व, इसका टाइम इसका माना गया है। हमारी चर्चा का जो नेक्स्ट बिंदु है आज का, वो बिंदु रहेगा सैंधव लिपि। लिपि एक लेखनी, एक लेखन शैली, क्या सैंधव सभ्यता के लोगों को क्या पढ़ने पढ़ने का ज्ञान था, या वो पढ़े लिखे थे, या अक्षरों से जो अक्षर ज्ञान है उससे वो, वो परिचित थे या नहीं थे, इसके बारे में चर्चा आज की हम करेंगे। तो मित्रों ध्यान रखिए, सिंधु घाटी सभ्यता के अवशेषों के दौरान हमें सैंधव लिपि के प्रमाण मिले हैं, जिससे सिद्ध होता है कि उस काल के लोग पढ़े लिखे थे, उन्हें अक्षर का ज्ञान था, उन्हें अपनी बात को वो अक्षरों के माध्यम से कहा करते थे। लेकिन सैंधव लिपि के बारे में एक प्रमाणिक तौर पे ये कहा नहीं जा सकता अभी तक कि वो क्या कहना चाहते थे, वो क्या कह रहे हैं, क्योंकि जो प्राचीन लिपि है, जो प्रमाणिक रूप से जो सिद्ध हुई है, वो मौर्यकालीन लिपि है, जिसे जेम्स प्रिंसेप के द्वारा पढ़ा गया था। लेकिन हमें चर्चा इसके बारे में भी करनी है लेकर के, क्योंकि अभी धोलावीरा, जैसा आप देख रहे हैं स्क्रीन पर आपको दिख रहा है कि धोलावीरा से 10 अक्षरों की एक लिपि मिली है। धोलावीरा स्थल जो है, जो गुजरात के कच्छ के अंदर है धोलावीरा, तो यहाँ से जो सैंधव लिपि है वो इस प्रकार की लिपि, इसके जो 10 अक्षर हैं ये चित्रात्मक हैं। इसलिए क्या है कि मैं आपको पुनः भी दिखाऊंगा, इसलिए इस लिपि को कई नामों से इसको जाना गया है। पहली तो स्थिति है इसको गौमूत्री का, जिसको बेस्त्रोफेदन भी हम इसको कह सकते हैं। कालीबंगा एक स्थल है, कालीबंगा स्थल हमारे राजस्थान के हनुमानगढ़ के अंदर है। हनुमानगढ़ जो जिला है वो राजस्थान के उत्तर में है। कालीबंगा सभ्यता ये वही सभ्यता जिसे स्वतंत्रता के बाद सबसे पहले खोजा गया था। मैंने पहले भी कहा भी आपसे, क्योंकि भारत और पाकिस्तान, यानी भारत का जब बंटवारा होकर के पाकिस्तान का जब निर्माण हुआ था, तो हड़प्पा और मोहनजोदड़ो जो मुख्य स्थल हैं वो स्थल चले गए थे पाकिस्तान के अंदर। तो अब ये बात वहाँ से आने लगी, जब आ, पाकिस्तान की तरफ से बात ये हुई कि भाई विश्व की प्राचीन सभ्यता के स्थल जब मेरे देश में हैं तो भारत में हमारे यहाँ खोज हुई, और हमारे खोज हुई तो हमें पता लगा जो कालीबंगा है वो कालीबंगा हड़प्पा से भी प्राचीन स्थिति है। इसलिए आप लोगों ने बुक्स में या आप यदि गाइड्स पढ़ते हैं तो वहाँ पर लिखा होता है लेकर के कि जो कालीबंगा है वो पूर्व हड़प्पा युगीन सभ्यता है, हड़प्पा युगीन सभ्यता है। पूर्व हड़प्पा युगीन से अर्थ यह है कि यानी कि हड़प्पा से भी पहले की सभ्यता है। उस पर चर्चा हम लोग आगे करेंगे, मुख्य स्थल को चर्चा आगे होगी हमारी। तो ये यहाँ कालीबंगा से ठिक्कर जो हैं उन ठिक्करों पर एक लिपि लिखी हुई मिली है, तो वो उसके लिए बेस्त्रोफेदन विधि के नाम से उसकी स्थिति रही है और उसको जाना गया है, तो वो सैंधव लिपि की है। दूसरा, इसको किलाक्षर के नाम से जानते हैं, चित्राक्षर के नाम से जानते हैं। यदि हम यहाँ देखें इस प्रकार से तो आप देख रहे हैं कि सैंधव जो सभ्यता है इस इसमें जो एक स्थल रहा है धोलावीरा, यहाँ से हम 10 अक्षर मिले हैं, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10, ये 10 अक्षर कंप्लीट हैं, इसमें मिल रहे हैं और इसमें चित्रात्मक रूप से है। अब इस लिपि में उस काल में मनुष्य क्या कहना चाह रहा है, क्या एक स्थिति है, लेकिन उस काल की लिपि जो भी पढ़ने के हमारे विद्वान जो हैं हमारे सामने जैसा बताएंगे तब हम आगामी टाइम इसके बारे में जान पाएंगे लेकर के। इस सभ्य इस लिपि को भाव प्रधान भी इसको कहा गया है। सैंधव सभ्यता की जो लिपि है उसकी जो लिखावट है वो लिखावट दरअसल क्या है कि दाएं अक्षरों को काटती है, जिससे सिद्ध होता है लेकर के वो ये जो लिखावट है वो दाएं से बाईं ओर चलती है। हम जो हिंदी लिखते हैं वो बाएं से दाईं ओर लिखते हैं। दरअसल ये जो लिपि है दाएं से बाईं ओर लिखी, दाएं से बाईं ओर लिखी जाती है, इन राइट टू लेफ्ट की ओर ये चलती है, जिसे खरोष्ठ लिपि कहा जाता है। फारसी लिपि भी दाएं से बाईं की बाईं ओर ही चलती है। इस लिपि में दरअसल सबसे ज़्यादा और सबसे कम, इस लिपि में एक बात देखी गई है कि सबसे ज़्यादा जो मिलते हैं वो चित्राक्षर मिलते हैं। अक्षरात्मक जो स्थितियां हैं वो लिपि में सबसे कम है। यहाँ इस लिपि में मूल जो चिन्ह है वो 64 चौंसठ मूल चिन्ह मिले हैं। सबसे बड़ी जो लिपि मिली है उसमें कुल 17 चिन्ह हैं। ये फैक्ट्स विशेष तौर पे ऐसे विद्यार्थी जो इतिहास से, आ, इतिहास में अपने लेक्चरशिप में तैयारी करना चाह रहे हैं, फर्स्ट ग्रेड लेक्चर की स्थिति बन, आ, करना चाह रहे हैं, या कॉलेज में एसोसिएट प्रोफेसर की तैयारी कर रहे हों, या सिविल सर्विस के अंदर हो, या नेट के लिए, तो ये जो एग्जाम्स है वहाँ पर इन चीज़ों को थोड़ा सा विशेष तौर पे ध्यान रखा जाता है। लेकिन ये यहाँ देखते हैं तो, और दूसरा इसमें जो अक्षर हैं वो अक्षर हैं लेके 250 से 400 के करीब इसके अक्षर मिले हैं इसमें। तो सर्वाधिक, दूसरी बात, सर्वाधिक अंकन इस लिपि में जो मिलता है वो दो मिला हुआ है। एक तो जो अंग्रेजी का यू आकार है, अंग्रेजी का जो यू आकार है वो इसमें सबसे ज़्यादा मिला है, और मछली, मछली का जो चित्र है वो सबसे ज़्यादा, मछली नुमा जो चित्र है वो सबसे ज़्यादा इसके अंदर मिलते हैं। इसलिए इस, हम इस इन तमाम टॉपिक्स से, तमाम बातों से सिद्ध होता है कि जो सैंधव लिपि है, जो लिपि है, उस लिपि का ज्ञान सैंधव सभ्यता के लोगों को था। दरअसल यहाँ फैक्ट्स जो कुछ आते हैं इसमें सबसे पहले विचार इस लिपि पर जो प्रकट किया गया था, मैंने अभी पहले कहा कि प्रमाणिक तौर पर एक बहुत ज़्यादा कुछ अभी इसमें नहीं कहा गया लेकर के, क्योंकि प्रमाणिकता मौर्यकालीन लिपि के बारे में सिद्ध है। लेकिन अभी हमारे पास जो कुछ किताबें में फैक्ट्स देती हैं उसमें हम बात करते हैं कि आ, सर्वप्रथम जो विचार यहाँ दिया गया वो अलेक्जेंडर कनिंघम के द्वारा दिया गया था 1873 में, और उन्होंने कहा कि इस बात को लेकर जो लिपि ये ब्राह्मी लिपि है। इस लिपि को अध्ययन का जो पहला प्रयास किया था 1925 में एल ए वेडेल के द्वारा किया गया था। बाद में के एन वर्मा, सीताराम राव जो रहे हैं वो इन्होंने इसका प्रयास किया है इसको लेके। एक फैक्ट आर एस प्री के एक एग्जाम में भी आया था, तो जिसमें था कि सैंधव लिपि को तमिल अनुवाद करने वाले व्यक्ति कौन हैं, तो उनके बारे में आता रेवरेंड हेरस। ऐसा कहा जाता है कि उन्होंने इसका तमिल में अनुवाद किया है। ये लिपि पर अभी तक हम लोगों ने चर्चा की। हमारी सैंधव सभ्यता की चर्चा का जो नेक्स्ट बिंदु है वो बिंदु है नगर विन्यास, वो हम लोग यहाँ देख रहे हैं। मैं आप मैं आशा करता हूँ कि मेरी बात जो जा रही है वो आप आपके अच्छी तरह समझ में आ रही होगी। यदि नहीं कोई बात समझ में आ रही, किसी प्रश्न की बात हो तो आप उसको पूछ सकते हैं। लेकिन नगर विन्यास की लोग हम लोग देखें तो मित्रों सैंधव सभ्यता में की जो मुख्य जो विशेषता रही है, ये प्रश्न कई बार पहले आ चुका है कि सैंधव सभ्यता की मुख्य विशेषता क्या है। या जब भी सैंधव सभ्यता का जब भी नाम आता है तो नाम से हमें पता लगता है कि सीधा ध्यान हमारा जाता है उसके नगर विन्यास की ओर जा रहा है। सैंधव सभ्यता का जो सिटी लेआउट प्लान था वो बहुत ही शानदार प्लान था। इसी सैंधव सभ्यता का एक स्थल जिसको हम जानते हैं मोहनजोदड़ो के नाम से, इसी मोहनजोदड़ो सभ्यता के आधार पर, जिसमें डिटेल में चर्चा हम लोग आगे लेंगे, हमारे राजस्थान का एक शहर जयपुर, जयपुर जो नगर है वो मोहनजोदड़ो सभ्यता के आधार पर ही बसा हुआ है। जयपुर नगर के जो वास्तुकार थे विद्याधर भट्टाचार्य, उन्होंने इसी सभ्यता के आधार पर इसको बसाया। इससे सिद्ध होता है लेकर के कि, कि वहाँ का जो नगर विन्यास है वो कितना शानदार था। दरअसल वहाँ का, वहाँ के जो नगर है वो जाल पद्धति पर एक ग्रिड सिस्टम पर था। ऐसा लगता था जैसे कि शतरंज की जो बिसात जैसे होती है उस प्रकार से बसा हुआ था। वहाँ की जो सड़कें हैं, आगे मैं सड़कों पर चर्चा करूंगा विस्तार से आपको, वो एक दूसरे को समकोण पर काटती थी। बाकायदा उत्तर से दक्षिण, पूर्व, पश्चिम, वो आगे देखा जाएगा, अभी हम लोग देखेंगे। इसमें हम पहली चर्चा यहाँ नगर विन्यास में करते हैं भवनों की, कि यहाँ के भवन किस प्रकार के थे। भवन जो मिले हैं उन भवनों में एक विशेष जो बात रही है कि बाकायदा उस भवनों में आंगन हुआ करता था। भवनों में चार से पांच कमरे मिले हैं, चार से पांच कमरे थे। रसोई घर वहाँ मिला है। रसोई घर में आ, कई बार वहाँ से एक सिद्ध होता है कि कई चूल्हे मिला करते थे, तो जिससे सिद्ध होता था कि संयुक्त परिवार प्रणाली का प्रचलन उस समय था। वो हम लोग आगे समाज में उस समय चर्चा करेंगे। और स्नानागार जो मिले हैं, स्नानागार का एक बहुत बड़ा, बहुत मुख्य अवशेष जो कि मोहनजोदड़ो सभ्यता से मिला है, उस पर हमारी आगे चर्चा होगी लेके कि स्नानागार की स्थिति क्या है वो अलग। दरअसल चार पांच कमरों के भवन के साथ साथ यहाँ बड़े भवन, भवन भी निर्मित मिले हैं जो कि दो दो मंजिलों के थे। उनमें लगभग तीस तक कमरों की संख्या थी। दो मंजिला भवन तीस कमरों का होना, इससे ये प्रमाणित होता है कि वो जो भवन था वो भवन संपन्न परिवार का था, यानी कि कैसे परिवार का रहा होगा, ये ऐसे परिवारों को जिनका समाज पर वर्चस्व था। और जो छोटे मकान रहे हैं, जो एक दो कमरों के मिले हैं <clears throat> या एक कमरों का मकान वहाँ मिला है, इससे सिद्ध होता है कि वो श्रमिक आवास वहाँ के रहे होंगे। <clears throat> भवनों के अंदर दरवाजे थे, बाकायदा खिड़कियां थी। दरअसल बात यहाँ थी कि दरवाजे और खिड़कियां जो हैं वो भवनों में पीछे की ओर खुला करती थी। यहाँ का जो भवन निर्माण या पूरा नगर निर्माण जो था वो वास्तुकला पर आधारित था, यानी कि सिंधु घाटी सभ्यता के लोगों को वास्तुकला का पूर्ण रूप से ज्ञान था। और यहाँ के जो भवन थे वो तीन प्रकार के भवन थे। भवन वास्तुकला पर आधारित थे और तीन प्रकार के भवन थे। तीन प्रकारों में पहला भवन जिसे निवास गृह, विशाल भवन और सार्वजनिक स्नानागार, इस प्रकार से तीन प्रकार के भवन उसमें मिला करते थे। भवनों के निर्माण जो था वो बाकायदा ईंटों से हुआ करता था। जैसा कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं बाकायदा कि ईंटें, इन्हीं ईंटों का इस प्रकार की ईंटें आज ही वर्तमान में, इस आकृति की ईंटें आज भी हम जब भवन निर्माण करते हैं तो उसका प्रयोग किया जाता है। उस समय सिंधु घाटी सभ्यता में जो सबसे बड़ी जो ईंट थी, उस ईंट का जो आकार था वो छत्तीस पॉइंट तिरासी बाई अट्ठारह पॉइंट इकतालीस बाई दस पॉइंट सोलह सेंटीमीटर की ईंट थी। उस ईंट के यदि अनुपात की बात की जाएगी तो चार अनुपात दो अनुपात एक उस सबसे बड़ी ईंट का अनुपात था। ईंटें कच्ची थी, ईंटें पक्की भी थी, ईंटें फन्नीदार भी ईंटें थी, अलंकृत ईंटें भी थी। इन ईंटों का अलग-अलग तरीके से प्रयोग किया जाता था। हमें विशेष तौर पे ध्यान रखना है, इसमें मैं आपको अभी बताऊंगा कि विशेष तौर पे एग्जामिनर जो ध्यान अपना लगा सकता हो किस प्रकार की ईंटों पर लगा सकता है। पहले हम ईंटों पर चर्चा करते हैं। <clears throat> दरअसल जो कच्ची ईंटों का जो प्रयोग किया जाता था वो होता था लेके रक्षा जो दीवार है या चबूतरा निर्माण या सड़क निर्माण के अंदर जो किया जाता था कच्ची ईंटों का प्रयोग किया जाता था। हमें ध्यान रखना है कि जो रक्षा दीवार बनाई जाती थी वो कच्ची ईंटों से थी, चबूतरा को जो निर्माण होता था वो कच्ची ईंटों से होता था, सड़क का जो निर्माण था वो कच्ची ईंटों से हुआ करता था। पक्की ईंटों का जो प्रयोग होता था वो विशाल भवन जो बनाए जाते थे, जो दो दो मंजिला जो भवन थे, उन जिनमें तीस तीस कमरों से जो भवन बने हुए थे, उनमें जो निर्माण जो प्रयोग में लाई जाती थी वो पक्की ईंटें प्रयोग में लाई जाती थी, या भवन की जो नींव है उस नींव को भरने के लिए जो प्रयोग में ली जाती थी वो पक्की ईंटें प्रयोग में ली जाती थी। जो जल निकासी की जो व्यवस्था थी, उस जल निकासी की व्यवस्था के लिए जो ईंटें प्रयोग की जाती थी वो फन्नीदार ईंटों का प्रयोग किया जाता था। हमें खास तौर पर ध्यान रखना, इन ईंटों में सबसे महत्वपूर्ण जो प्रश्न हमें नजर आता है वो ये नजर आता है कि फन्नीदार ईंटों का निर्माण जो प्रयोग सैंधव काल में किया जाता था वो किस में किया जाता था, तो वो होता था जल निकासी के अंदर। अलंकृत जो ईंटें थी जिस पर विभिन्न प्रकार के अलंकरण हुआ करते थे, उन अलंकृत ईंटों का जो प्रयोग होता था वो फर्श पर किया जाता था, फर्श के निर्माण के लिए किया जाता था। और इस प्रकार की जो अलंकृत ईंटों से बनी हुई जो फर्श है, जो हमारे जिला हनुमानगढ़ राजस्थान के जो से जो सभ्यता के अवशेष, कालीबंगा सभ्यता के जो अवशेष मिले हैं, वहाँ से जो फर्श मिली है वो अलंकृत ईंटों से बनी हुई मिली है।
दूसरी स्थिति है कि यहाँ जो सड़कों का जो निर्माण होता था, वो सड़कों का निर्माण जो सड़कें थी यहाँ की ऑक्सफोर्ड मेथड पर आधारित थी, यानी कि एक ऑक्सफोर्ड मेथड एक दूसरे को समकोण पर काटती थी। सड़कों का निर्माण के अंदर मिट्टी का निर्माण किया जाता था और नालियां जो सड़कों के दोनों ओर हुआ करती थी, जल की निकासी के लिए बाकायदा पूरी एक ड्रेनेज सिस्टम, बहुत एक विकसित ड्रेनेज सिस्टम उनका था, तो जल की जो निकासी हुआ करती थी बाकायदा पक्की ईंटों से वो की जाती थी। मुख्य मार्ग जो एक हमें मिला है, जो उसकी लगभग 9.15 मीटर चौड़ा है, मोहनजोदड़ो सभ्यता से मिला है, जिसे राजपथ की संज्ञा भी दी जाती है। अब प्रश्न हमारा यह आता है कि राजपथ का प्रमाण कहाँ से मिला है, तो मित्रों आपको ध्यान रखना वो मिला है मोहनजोदड़ो से। यदि चौड़ाई की बात की जाए कि 9.15 मीटर की चौड़ाई रही है। सिंधु घाटी सभ्यता में जो गलियां हैं वो गलियां 3 मीटर चौड़ी गलियां रही हैं लेकर के। यहाँ की जो सड़कें हैं उन सड़कों जैसे कहा कि मैंने कहा कि ऑक्सफोर्ड मेथड पर आधारित, यानी कि समकोण पर एक दूसरे को जो काटा करती थी, इस प्रकार का उनका विकास था निर्माण का, जिसमें इतिहासकार अर्नेस्ट मेके एक बात जो कहने को मजबूर हो गए। उन्होंने इस बात का डेफिनेशन उसमें दिया लेके कि सड़कों का जो विन्यास था, उनका जो लेआउट था, वो एक ऐसा था कि जो हवा है वो हवा सड़कों को स्वयं साफ कर दिया करती थी। इस प्रकार से बना हुआ था लेकर के, क्योंकि सड़कें एक लंबे तौर पर एक दूसरे को काट रही हैं, जिससे क्या है कि लेके आराम से सड़कें वहाँ बिल्कुल साफ सुथरी रहा करती थी। इस प्रकार से नगर विन्यास के लिए जो फेमस रही है ये सभ्यता, वो है सिंधु घाटी सभ्यता। इसमें हम लोग अभी जो दूसरे भवन के दूसरे प्रकार में हमें देखना है वो है मित्रों बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक, जिसमें से अधिकांश क्वेश्चन एग्जामिनर बनाता है, आपको ये ध्यान रखिए, वो है वृहत स्नानागार। वृहत स्नानागार का जो अवशेष हमें मिला है वो मोहनजोदड़ो से मिला है। मोहनजोदड़ो पाकिस्तान के जो सिंध प्रांत है, सिंध प्रांत के लरकाना जिले के अंदर जो है स्थित, आप स्क्रीन पर देख रहे हैं बाकायदा ये मोहनजोदड़ो के अंदर जो बृहत स्नानागार मिला है, बाकायदा पानी का जो एक तरीके से कुंड है, बहुत बड़ा कुंड है, वो यहाँ आप देख रहे हैं, जिसे मोहनजोदड़ो की एक उल्लेखनीय स्मारक के रूप में जाना जाता है। यहाँ मैं पहले आपको बता देना चाहता हूँ कि मोहनजोदड़ो से दो प्रमुख इमारतें मिली हैं, एक तो अन्नागार और एक आता है बृहत स्नानागार। अन्नागार पर चर्चा अभी हमारी आगे होगी, लेकिन दोनों के एग्जाम प्रश्न की जो बात होती है, यदि प्रश्न ये होता है कि मोहनजोदड़ो की उल्लेखनीय स्मारक कौन सी है, तो आप उसका आंसर देंगे बृहत स्नानागार। और यदि ये आता है प्रश्न कि मोहनजोदड़ो की सबसे बड़ी इमारत कौन सी है या स्मारक कौन सा है, तो आप या तो आप कहेंगे उसको अन्नागार की स्थिति होगी। तो हमारी चर्चा वापस हम लेते हैं और वो लेते हैं किस पर, बृहत स्नानागार पर कर रहे हैं। इस बृहत स्नानागार को सर जॉन मार्शल के द्वारा विश्व का आश्चर्यजनक निर्माण कहा गया है। राजस्थान के अंदर जो आरटेट का जो पेपर हुआ है, आप इसके पिछले प्रश्नों में देख सकते हैं, बाकायदा प्रश्न पूछा गया है लेकर के कि विश्व का जो आश्चर्यजनक निर्माण है वो मोहन, वो उसको किस कहने वाले विद्वान कौन है, तो वह है जॉन मार्शल। अर्नेस्ट मैके ने बाकायदा इस बात को कहा है दरअसल कि सामान्य जो जनता है वो धार्मिक अवसर पर स्नान हेतु इसका प्रयोग किया करती थी और या धार्मिक अवसर पर स्नान के लिए इसका इसका प्रयोग किया जाता था। इसकी जो लंबाई है वो चौवन पॉइंट पिचासी मीटर जो कि उत्तर से दक्षिण की ओर रही है और पूर्व से पश्चिम की ओर जो है वो बत्तीस पॉइंट नब्बे मीटर की इसकी ऊंचाई रही है। उत्तर और दक्षिण दिशा की ओर इसकी बाकायदा सीढ़ियां हैं। सीढ़ियों से उतरकर नीचे जो है बाकायदा जलाशय रहता था और जब भी कोई धार्मिक कार्य हुआ करता था तो उसके अंदर एक तरीके से यहाँ स्नान किया जाता था। ये परंपरा प्राचीन काल में रही है। मध्यकाल के अंदर भी यदि इतिहास में हम देखते हैं <clears throat> तो राजस्थान के अंदर देखें या राजस्थान से क्या पूरे भारत के अंदर देखा जाता है। <clears throat> मैं राजस्थान में करता हूँ कि अब से हमारे यहाँ बावड़ियाँ, हमारे यहाँ झालरे, इनका निर्माण यहाँ होता है। जो चर्चा हम लोग नेक्स्ट आगे जो हमारी क्लासेज होंगे उनके अंदर करेंगे तो उनका निर्माण किया जाता है। <clears throat> बावड़ियाँ, कुएं, झालरे, इनको जन सामान्य के लिए बनाया गया जल संरक्षण के लिए, ताकि जो पानी है उस पानी का संरक्षण किया जाए। जैसे हम वर्तमान में देखते हैं कि जल का बड़ा भयावह संकट है। भारत के कई राज्यों के अंदर की वहाँ के निवासी जो हैं वो कई किलोमीटर दूर जाकर के पानी वहाँ से लेकर के आते हैं। पश्चिम राजस्थान के यदि हम देखें तो पानी के लिए बड़ा एक जद्दोजहद वहाँ की जनता के जनता करती है लेकर के, बड़ा संघर्ष पानी के लिए करती है। दरअसल ये क्या है कि जैसे आ, उस समय के जो लोग रहे हैं वो जल के लिए भी बड़े सजग थे, जल का संरक्षण किया करते थे। तो एक परंपरा हमारे भारत में ये बना दी गई कि बावड़ियाँ, झालरे, कुएं, इनको धार्मिक भावना से जोड़ दिया गया, पूजा स्थलों के रूप में इनको जोड़ दिया गया, ताकि जो जन मानस है, जो जन सामान्य लोग हैं, वो धार्मिक भावना से इनका संरक्षण रख सकें, इन्हें वेस्ट ना करें, ताकि भविष्य में पानी की कमी से इनको जूझना ना पड़े। तो बृहत स्नानागार हम देख रहे हैं कि उस समय के लोग वो इस प्रकार से टैलेंटेड थे, इस प्रकार एक बुद्धिमान लोग थे कि वो पानी के पानी के संरक्षण के बारे में वो जानते थे लेके। तो इस प्रकार बृहत स्नानागार का जो अवशेष है वो धार्मिक जो हमारे अवसर हैं, जो धार्मिक अवसर उस समय रहा करते थे, उसमें स्नान के लिए इनको रखा गया था और जल संरक्षण की एक ये एग्जाम्पल है, हमारा एक उदाहरण है। नेक्स्ट वीडियो, नेक्स्ट और टॉपिक हमारा इस वीडियो क्लास के अंदर जो हम देख रहे हैं वो अन्नागार पर आज के हम लोग चर्चा कर रहे हैं। अन्नागार, जैसे भी मैं थोड़ी देर पहले आपसे कहा था लेके कि मोहनजोदड़ो की जो सबसे बड़ी इमारत है वो इमारत है अन्नागार।
इसे अन्नागार जो नाम दिया गया है वो इतिहासकार रहे हैं मार्टिमर हीलर। मार्टिमर हीलर ने इसको जो कहा है वो अन्नागार नाम दिया। इस अन्नागार में यहाँ ईंट के 27 प्रकार के प्रकोष्ठ बने हुए मिले हैं। पूर्व से पश्चिम की ओर जो इसकी लंबाई है वो 45.72 मीटर है और उत्तर से दक्षिण की ओर जो इसकी चौड़ाई है वो 22.86 मीटर रही है। इन अन्नागारों के अंदर अन्नागार सबसे क्लियर हो रहा है जिसमें अन्न को इकट्ठा करके रखा जाता था। ऐसी मान्यता है कि जो जनसामान्य है जो कर दिया करता था, अन्न के रूप में जो वहाँ के शासक को जो कर दिया करता था, वो जो कर के रूप में जो अन्न आता था उस अन्न के संग्रह के लिए अन्नागारों का निर्माण किया गया था। आज भी हम देखते हैं कि जो अन्न होता है, गेहूं जो होता है या हम जो अनाज होता है, उसे ग्रामीण परिवेश के अंदर एकदम पूरा जब खेत से ला करके जब किसी किसान को उसको हाथों हाथ उसका विक्रय नहीं करना होता है तो उसको डाल देता है एक बड़े कमरे में, जिसे ज़्यादातर कोठों के नाम से जाना जाता है। हमारी जो राजस्थान की सभ्यताएं रही हैं वहाँ से गोरे और कोठ नाम के ऐसे अवशेष भी मिले हैं जो अन्न रखने के पात्रों के रूप में काम आते थे। वो चर्चा हम लोग आगे और देखेंगे, लेकिन उसमें बात करेंगे। तो इस प्रकार और डेली यूज का जो अनाज हुआ करता था वो एक छोटी जिसको कोठी कहा जाता था, इसकी पैमाइश चार बाई चार हो सकती है लेकर के उसमें बाकायदा रख देते थे और डेली यूज का अनाज उसमें निकालते और बाकी सारा जो अनाज है वो कोठों के अंदर भर दिया जाता था। एक तरीके से वो अन्न भंडार है और उस काल के अंदर भी जो रहा है वो अन्न भंडार के रूप में काम आते थे। मित्रों, ये आज के टॉपिक, आज की वीडियो क्लास के अंदर हमारा जो सिंधु घाटी सभ्यता पर जो चर्चा रही है वो आज की चर्चा हमारी आज यहीं समाप्त होती है। मित्रों, पहले वीडियो जो अभी मेरा मैंने अपलोड किया था जिसमें इतिहास की बुनियादी जो जानकारी थी वो आपके पास थी। उसके बाद कुछ स्टूडेंट्स के फ़ोन मेरे पास आए थे। किसी किसी स्टूडेंट्स की ये कंप्लेंट थी उनमें, या कह सकते हैं कि कुछ बच्चे ऐसा बोल रहे थे लेकिन सर थोड़ा जैसे हार्ड है, थोड़ा कुछ विषय जो हो रहा है बहुत कठिन हो रहा है, ठीक है। या अब यहाँ हमें एक बात मैं आप लोगों से कहना चाहूँगा, सच्चाई के जितना हम लोग पास रहें उतना ज़्यादा अच्छा होता है। लेकिन आज जिस प्रकार सरकारी नौकरियों में पदों की संख्या कम हो रही है, विद्यार्थी जो एग्ज़ाम दे रहे हैं उनकी संख्या बहुत ज़्यादा बढ़ रही है, उसी दोनों के बीच में सरकार का एक कंसेप्ट है, जिस कंसेप्ट में उसमें जो विद्यार्थियों को जो चयन वो करना चाह रहे हैं, जिस प्रकार के प्रश्न हमारी परीक्षाओं में आ रहे हैं उसके अनुकूल हमें तैयारी करनी होती है।
हम कई बार देखते हैं लेकर के कि आठ आठ सौ की संख्या के पीछे बैठ कर के सिलेक्शन दो का नहीं हो पाता, या कई बार ऐसा होता है कि विद्यार्थी घर बैठ के सिलेक्शन अपना ले लेता है। जो विद्यार्थी घर पे तैयारी करने के बाद ही अपना सिलेक्शन ले रहा है या जैसी स्थिति उसके साथ, तो वो परीक्षा के नेचर को समझ जाता है। उससे हमें ये पता लग रहा है यहाँ लेकर के, क्योंकि अब जो प्रश्न पूछे जा रहे हैं वो थोड़े से डेप्थ से पूछे जा रहे हैं, और वहाँ आज आयोग ये चाहता है कि विद्यार्थी का कंसेप्ट जो है उस विषय के प्रति क्या एकदम क्लियर रहे लेके। विशेष तौर पे जैसे कोई नेट का एग्ज़ाम या स्कूल लेक्चरर का एग्ज़ाम वह खास तौर पे देखा जाता है, तो विषय के अंदर वो पूरी की पूरी एक पकड़ उसमें हमें बहुत अनिवार्य होती है लेके कि उस विषय की पूरी पकड़ हमारे पास हो, एक कंसेप्ट हमारा पूरा क्लियर हो, क्योंकि इन्हें हम हमारे विषय की पकड़ के बाद ही हम उसको उस एग्ज़ाम को क्लियर कर पाते हैं। कोशिश मेरी जो है पूरी पूरी ये रहेगी लेके कि जो ऐसे बच्चे हैं तमाम, जो मैंने कहा कि जैसे एसएससी, एनडीए, सीडीएस या नेट, लेक्चर्स, टीचर्स ग्रेड, ठीक, सिविल सर्विसेज के ऐसे स्टूडेंट्स जो हैं उनके उन, उनके लिए एक मैटर हम लोग तैयार कर सकें। मैं उसको तैयारी की पूरी पूरी उसमें कोशिश कर रहा हूँ कि ताकि आपको एक ऐसा महसूस ना हो कि आप क्लासरूम के अंदर नहीं बैठे हुए हैं, फेस टू फेस क्लास आप नहीं ले रहे हैं लेके। पूरी मेरी कोशिश रहेगी लेके, लेकिन आप थोड़ा ध्यान दें और वर्तमान में जो परीक्षा प्रणाली चल रही है, जो परीक्षा का जो नेचर जो हमारे सामने आ रहा है उसकी अकॉर्डिंग आप तैयारी करें तो उसमें बहुत ज़्यादा एक स्थिति रहेगी, बहुत अच्छा रहेगा और सफलता आपके बहुत नज़दीक उसमें रहेगी। आगामी चर्चा जो होगी हमारी सिंधु घाटी सभ्यता जो आज का टॉपिक हमारा है वो नेक्स्ट वीडियो के अंदर रहेगी। आपको मेरी ये वीडियो क्लास पसंद आती है तो मैं ये चाहता हूँ कि आप उसको सब्सक्राइब करें और वेल बेल आइकन जो है उसको आप दबाएं ताकि जो आगामी जो वीडियो हैं वो आपको उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे और लगातार आपको तैयारी एक क्रमबद्ध होती रहे। आप ये निश्चिंत रूप से रहें, इतिहास विषय या कोई भी विषय है वो टू द पॉइंट चलेगा, बीच बीच में से किसी विषय को नहीं उठाया जाएगा लेकर के कि ऐसा नहीं होगा कि कभी मैंने क्या टॉपिक लिया है, कभी आपको क्या टॉपिक पढ़ाया गया। पूरा एक क्रमबद्ध तरीके से पूरा इतिहास वो आपको पढ़ाया जाएगा, सिंधु घाटी सभ्यता से लेकर पूरा एंड तक जो 1947 तक का पूरा हिस्ट्री, ताकि आपको कंप्लीट उसमें तैयार हो जाए, घर बैठे आपकी तैयारी हो जाए, आपको सफलता मिले। मेरी इस इसी शुभकामनाओं के साथ नमस्कार, धन्यवाद।